आपका स्वागत है आज मैं मिक्स सब्जी बना रही हूँ इसके लिए मूली बैंगन गोबी आलू और आप इसमें गाजर बिम्स भी डाल सकते हैं हरी मिर्ची धनिया पॉडर कसूरी मेती हल्दी पाच पोरन सुखी लाल मिर्ची नमक टमाटर कड़ाई में तेल गरम होने के लिए रखे जब तेल गरम हो जाए तो इसमें पाच पोरन और सुखी लाल मिर्ची और हरी मिर्ची डाले जब यह अच्छी से पड़क जाए तब इसमें आलू गोबी बैंगन गोडी सारी मिक्स सब्जी डाल दे आब इसे अच्छे से मिक्स कर ले फिर इसमें हवनी पॉडर डाल के से अच्छे से मिलाएं अच्छे से बूझ लें पिर इसे ढख के दस मिनट के लिए पकने दें जब यह अच्छे से बन जाए पक जाए तब इसमें स्वाद अनुसाद नमक लमक डाल के अच्छे से इसे मिक्स करें जब यह अच्छे से घून जाए तब इसे फिर से ढख दे ढख के अच्छे से पकाए फिर इसमें टमाटर डाले इसमें कसूरी मेथी धनिया पाउडर डाल के इसे अच्छे से मिलाएं और यह रेड़ी है बनके मिक सब्जी यह खाने में बहुत यमी है पसंद आए तो लाइक, सस्क्राइब, सेयर करें एक बार इस तरीके से बनाके जरूर ट्राई करें